आप सभी का HOME SCIENCE CLASSES में स्वागत है। तो HOME SCIENCE में HTET PGT/ASSISTANT PROFESSOR की तैयारी कराई जा रही है। इसमें इसका थर्ड वीडियो है, ठीक है। आज क्लास थर्ड है, तीसरी क्लास है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है पोषक तत्व के बारे में जानेंगे और पोषक तत्व के आ, क्या कार्य होते हैं, ये सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको तैयारी कराई जा रही है। इससे पहले भोजन के बारे में हमने जाना था कि भोजन क्या होता है, इसके क्या कार्य होते हैं और भोजन के प्रकार, ठीक है। तो चलिए देखते हैं पोषक तत्व के बारे में। एनसीईआरटी से क्वेश्चंस आते हैं तो इसलिए हम एनसीईआरटी के बुक से ही तैयारी करेंगे। तो देखिए यहाँ पे है पोषक तथा पोषक तत्व। तो पोषक क्या होता है? क्या आपने कभी सोचा है कि उस भोजन का क्या होता है जो हम खाते हैं? हमें भोजन से ऊर्जा किस प्रकार प्राप्त होती है? अब हम भोजन तथा उसके कार्यों से संबंधित विज्ञान की चर्चा करेंगे, ठीक है। हम पोष पोषण को उस विज्ञान के रूप में परिभाषित कर सकते हैं जो हमें बताता है कि शरीर में प्रवेश करने व उसके बाद भोजन का क्या होता है। तो देखिए जो हम भोजन खाते हैं, ठीक है, जो भोजन खाते हैं वो जब हमारे शरीर के अंदर जाता है तो उसके बाद क्या-क्या कार्य होते हैं, उस भोजन का क्या होता है, इस वीडियो में जानेंगे, ठीक है। भोजन का पाचन किस प्रकार होता है तथा शरीर में इसका उपयोग किस प्रकार होता है। एक मनुष्य बच्चे से वयस्क तक तथा वयस्क से बुजुर्ग में किस प्रकार विकसित होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जिस भोजन हम आ, सेवन करते हैं उसमें अनेक रासायनिक तत्व होते हैं। इन रासायनिक तत्वों को पोषक तत्व कहते हैं। जैसे कि आप देखिए, आप खाने में क्या खाते हैं, अगर लंच की बात करें, ठीक है, लंच में आप लोग क्या खाते हैं, ज़्यादातर लोगों में रोटी हो सकता है, ठीक है, रोटी या फिर चावल, दाल और सब्जी। लोग ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, ऐसे ही लंच करते हैं, ठीक है। तो रोटी और चावल में क्या क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट होता है। दाल में क्या होता है, प्रोटीन होता है, और सब्जियों में क्या होता है, विटामिन्स होते हैं। तो यही हमारे शरीर में जो जाते हैं, इन्हीं को कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और विटामिन सभी क्या हमारे पोषक तत्व हैं, ठीक है।
पोषक तत्व भोजन में उपस्थित वे आदर्श घटक हैं जिनकी आवश्यकता हमारे शरीर को स्वस्थ बनाने की, रखने के लिए होती है। तो देखिए, जो चावल रोटी खाते हैं तो उसमें हमें तो प्रोटीन दिखता नहीं है, ठीक, प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट दिखाई नहीं देता, लेकिन जब हम खाते हैं हमारे शरीर में इसका जब पाचन होता है तभी ये क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन ये सभी उसमें टूटने लगते हैं, उसके अपने सरलतम इकाई में टूटते हैं, जिससे हमारे शरीर को क्या मिलता है, पोषक तत्व मिलते हैं और हमारे शरीर को ऊर्जा प्रदान करते हैं, ठीक है। तो ये कौन कौन से होते हैं, तो देखिए हमारे भोजन में उपस्थित सामान्य पोषक तत्व हैं कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन, खनिज, रेशे, पानी। ये सभी क्या है, हमारे पोषक पोषक तत्व हैं, ठीक है, जो हमारे स्वास्थ्य के लिए, हमारे शरीर के लिए आवश्यक होते हैं। तो ये आप लोगों ने नाम जान लिया पोषक तत्वों के बारे में। तो अब हम जानेंगे इनका स्रोत, ठीक है, पोषक तत्वों के बारे में जानेंगे और उनका स्रोत क्या है। तो सबसे पहले बात करते हैं कार्बोहाइड्रेट की। कार्बोहाइड्रेट हमारे शरीर के लिए उतना ही महत्वपूर्ण है जितना कि एक कार के लिए ईंधन। जब तक कार में ईंधन नहीं होगी कार नहीं चलेगा। वैसे ही कार्बोहाइड्रेट हमारे शरीर में नहीं मिलेगा तो हमें ऊर्जा नहीं मिलेगी और हम काम नहीं कर सकते। हमारे आहार के कौन से खाद्य पदार्थ में कार्बोहाइड्रेट होता है? तो देखिए आलू में होता है, चावल में होता है, मिठाई में होता है। इससे हमें क्या कार्बोहाइड्रेट मिलता है। तो कार्बोहाइड्रेट की सरलतम इकाई कौन सी है, आप सभी को पता होगा, कमेंट करके बताइए। तो देखिए कार्बोहाइड्रेट की सब, जो हमारा शरीर में जब पाचन होता है कार्बोहाइड्रेट का, तो अपने सरलतम इकाई में टूटती है। तो सरलतम जो इकाई होती है, ठीक है, वो कौन सी होती है, ग्लूकोज। ग्लूकोज में टूटती है, ठीक है, फिर उससे हमें ऊर्जा मिलता है। देखिए शर्करा, शुगर, शर्करा को साधारण कार्बोहाइड्रेट भी कहते हैं। फल, शहद तथा चीनी शर्करा के कुछ महत्वपूर्ण स्रोत हैं। तो देखिए यही से सारे क्वेश्चंस बनते हैं। स्टार्च, स्टार्च को जटिल शर्करा भी कहते हैं। देखिए जो शर्करा है उसको शर्करा को साधारण कार्बोहाइड्रेट कहते हैं, स्टार्च को जटिल शर्करा भी कहते हैं। जैसे स्टार्च के पौधे स्टार्च के रूप में ऊर्जा एक, एकत्रित करते हैं। जब हम स्टारयुक्त, स्टारयुक्त एक मिनट, स्टार, स्टार्च युक्त पौधा उत्पादों का सेवन करते हैं तो हमारा पाचन तंत्र इस स्टार्च को ग्लूकोज में विखंडित कर देता है या ग्लूकोज रक्त में अवशोषित होकर हमारे, हमें ऊर्जा प्रदान करता है। तो ग्लूकोज क्या करता है, वह ग्लूकोज से ही हमारे शरीर को क्या मिलती है, ऊर्जा मिलती है। स्टार्च कहाँ है, पौधों की, पौधों में पाई जाने वाली स्टार्च होती है, ठीक है। फिर देखिए यहाँ पे कुछ खाद्य पदार्थ स्टार्च के रूप में हाँ स्टार्च के रूप में उपलब्ध वो शुगर यहाँ पे उपलब्ध कराते हैं या खाद्य पदार्थ है अनाज, आलू, शकरकंदी और शर्करा के रूप में कार्बोहाइड्रेट प्रदान करते हैं, उदाहरण के लिए चीनी, शहद, ठीक है। और यहाँ पे देखिए कार्बोहाइड्रेट के बारे में, कार्बोहाइड्रेट के कार्य और स्रोत क्या क्या होते हैं इसके बारे में जानेंगे। लेकिन इससे पहले ये देखिए यहाँ पे एक नोट है, एक वयस्क व्यक्ति को प्रतिदिन 400 से 420 ग्राम कार्बोहाइड्रेट की आवश्यकता होती है, ठीक है, एग्जाम में पूछा जाता है। तो यहाँ पर देखिए कार्बोहाइड्रेट के कार्य क्या होते हैं, ऊर्जा प्रदान करता है और तृप्ति की अनुभूति करता है, ठीक है, जिससे हमारे शरीर कोई भी काम करने के लिए ये अगर ऊर्जा ही नहीं होगी तो कोई इंसान क्या होगा, काम नहीं कर पाएगा। हमारे भोजन की मात्रा में वृद्धि करता है, प्रोटीन को अन्य कार्य करने के लिए छोड़ देता है, क्योंकि अगर कार्बोहाइड्रेट आप अच्छी मात्रा में ले रहे हैं तो प्रोटीन क्या करेगा, ऊतकों का निर्माण करेगा, टूट फूट की मरम्मत करेगा, तो प्रोटीन अपना जो काम है वो कर पाएगा। अगर कार्बोहाइड्रेट आप नहीं ले पा रहे हैं अच्छी मात्रा में तो प्रोटीन ऊर्जा देने का काम करेगा और अपना जो काम है वो नहीं कर पाएगा। भोजन को स्वादिष्ट बनाता है, कार्बोहाइड्रेट क्या आता है, भोजन को स्वादिष्ट बनाता है। अब देखते हैं इसके स्रोत क्या है। स्टार्च के स्रोत क्या होते हैं, अनाज होते हैं, जैसे कि गेहूँ, चावल, बाजरा, मक्का, आलू, शकरकंदी, अरबी से हमें स्टार्च प्राप्त होते हैं। शर्करा के स्रोत क्या है, चीनी, शहद, गुड़, मिठाई, जैम, मुरब्बा, तो इनसे हमें शर्करा प्राप्त होती है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करेंगे, प्रोटीन के बारे में जानेंगे। आज का हमारा यही समाप्त करते हैं, वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो आज हम कार्बोहाइड्रेट कंप्लीट हो गया, नेक्स्ट वीडियो में हम प्रोटीन को देखेंगे, ठीक है।